iCloud photos gallery में कैसे लाएं How to move photos from iCloud to iPhone storage जहां गाज अगर आप लोग भी अपने iCloud के photo को अपने gallery में लाना चाहते हैं तो आपने सही वीडियो पे क्लिक किया आज की इस वीडियो में मैं आप सभी को बताऊंगा कैसे आप अपने iCloud के photos को अपने gallery में download कर सकते हो So guys चलिए आज की इसमें वीडियो को start कर लेते हैं वाट गाज वीडियो को start करने इसे पहले अगर भी तक आपने चैनल को subscribe करके नहीं रखाया तो आप हमारी इस YouTube चैनल को subscribe कर लेजेगा बगल में एक बेल एकन हैगा उस पे क्लिक करके आपको all notification को select कर लेना So guys चलिए मैं अब आप लोगों को बताता हूँ कैसे आपको अपने iCloud photos को अपने gallery में लाना है सबसे पहले दोस्तों आपको अपने किसी भी browser को open कर लेना Simply आपको browser में जाना है उसके बाद यहाँ पे आपको search कर लेना iCloud.com And यह process मैं अपने iPhone के अंदर बता रहा हूँ जैसे गाएज आप लोग आप लोग आप लोग आप लोग आप लोग आप सफारी ब्रोजर के अंदर करोगे तो यहाँ पे iCloud सो होगा Simply आपको क्लिक करना उसके बाद iCloud.com open होगा उसके बाद दोस्तों यहाँ पे आपको sign in पे क्लिक करना Sign in पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको अपना Apple ID का पासषर्ड और Apple ID एंडर कर देना And गाज यहाँ पे iPhone के अंदर करोगे simply आपको continue पर click करना, उसके बाद यहाँ पर अपको अपना face ID देना, जैसे आप लोग अपना face ID दोगे, यहाँ पर आपका login हो जाएगा, यह पल आड़ी जैसा कि आप लोग यहाँ पर देख सकते हो, यहाँ पर password मांगता है, तो आप password भी फिलब कर सकते हो, अपने Apple ID का, उसक आपको scroll करके नीचे आजाना, जैसे आप लोग नीचे आजाते हो, यहाँ पर mail, photos, drive, notes, remainder, find my device, option देखने को मिलेगा, simply दोस्तों आपको photos पर click करना, जैसे आप लोग photos पर click करोगे, तो यहाँ पर आपका सारा photos आजाएगा, जो photos आपने अपने iCloud पर upload करके रखा होगा, जै इस भी photo के यहाँ पर download करना चाते हो, अपने gallery में लाना चाते हो, यहाँ पर देख लेना, सबसे पहले यहाँ पर देख सकते हो, मेरा काफी ज़्यादा photo को मैं अपने gallery में ला सकते हो, मान के चलेगा, जैसे आप लोग इस पर click करते हो, उसके बाद आप लोगों के सामने उसके बाद यह आपका photo download हो जाएगा, उसके बाद यहाँ पर आपको share पे click करना, जैसे आप लोग share पे click करोगे तो यहाँ पर कुछ इस परकार का option हैगा, जैसा कि आप लोग इस पर देख सकते हो, यहाँ पर आपको एक option देखने को मिलेगा, share simply आपको इस पर click करना, उसक यहाँ पर आपको iCloud लिखे देना, उसके बाद एड पर click कर देना, उसके बाद यहाँ आपके home screen पर आजाएगा, जैसे आप लोग इस पर click करोगे, यहाँ पर आपका iCloud open हो जाएगा, जैसा कि आप लोग इहाँ पर देख सकते हो, मेरा iCloud photos यहाँ पर open होके आर चुका, उस इसके बाद फोटोज को ढाउनलड करने के लिए क्लिक करना, उसके बाद आपको डाउंलड पर click करना, जैसे आप लोग आपकोster होगे, ऑपने अन इंस्टाग्रम का option अपनी, और इमेज पर क्लिक कर दोगे उसके बाद आपको बैका जाना बैका जाने के बाद आपको अपने गैलेरी को अपन करना आप लोग देख सकते हो मैंने अपने फोटो को यह पे अपने आइफोन के अंदर ले आया है अपने आइफोन के स्टोरेज के अंदर ले आया है तो आप लो झाल झाल